DICTATION स्टार्ट होगा पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। भारतीय संस्कृति में माँ बाप को भगवान से भी ऊंचा दर्जा दिया गया है। हमारे धार्मिक ग्रंथ हमारे जीवन को निर्देशित करते हुए बच्चों में संस्कारों के बीज बीजते हैं। पद्म पुराण में कहा गया है, पिता धर्म है, पिता स्वर्ग है और पिता ही सबसे बढ़िया तप है। पिता के खुश हो जाने से सारे देवता खुश हो जाते हैं। अगर माँ सभी तीर्थों की तरह है तो पिता सभी देवताओं का स्वरूप है। इसलिए हम सबको माता पिता का आदर करना चाहिए। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। समाज में विचरते हुए वह कई रिश्ते निभाता है। इनमें से पिता पुत्र का रिश्ता अपनी जगह पर बहुत अहम स्थान रखता है। भारतीय इतिहास बहुत सारी उदाहरणों से भरा हुआ है, जिससे हमें बच्चे और पिता के बीच पवित्र रिश्ते की महत्वपूर्ण झलक मिलती है। कैसे महाराज दशरथ द्वारा माता कैकेयी को दिए गए एक वचन की पालना करने के लिए श्री रामचंद्र ने पल भर में ही चौदह वर्ष का वनवास स्वीकार कर लिया और उसकी पालना की। स्वर्ण श्रवण कुमार की अपनी माता और पिता के प्रति भक्ति से बड़ा उदाहरण क्या हो सकता है, जिसने अपने अंधे माँ बाप को वहंगी में बिठाकर चार धाम की यात्रा करवाने का प्रण लिया और उसे आखिरी सांस तक निभाया। भारतीय संस्कृति में दशरथ राम, वृषभान राधा, भीम घटोत्कच, अर्जुन अभिमन्यु जैसी कई उदाहरण मौजूद है। माँ की तरह पिता का बच्चे के जीवन में विशेष महत्व होता है। माँ बच्चे को जन्म देती है तो पिता उसका पालन पोषण करता है। जिन बच्चों का रिश्ता अपने पिता के साथ अच्छा होता है, वह बच्चे बौद्धिक, शारीरिक, मानसिक और भावनात्मक रूप में ज़्यादा मजबूत होते हैं।
एक पिता अपने बच्चे के लिए बोहड़ के वृक्ष जैसा होता है, जिसकी छांव के नीचे उस बच्चे का जीवन सुरक्षित रहता है। पिता लोरी भी है, मोह भीगी हुई धूरी भी, पिता राग भी है, तोतले बोल भी, पिता गढ़हीरा भी है, गनेड़ी भी। पिता सिर्फ बच्चे को जन्म ही नहीं देता, बल्कि उसका पालन पोषण बढ़िया से बढ़िया तरीके के साथ करने के लिए वो सारी उम्र सख्त मेहनत करता है, ताकि वह बच्चों को सारी सुख सुविधाएँ दे सके। पिता अपना सारा जीवन अपने परिवार की बेहतरीन और तरक्की के लिए समर्पित कर देता है। चाहे पिता द्वारा लागू किया अनुशासन बच्चों को कई बार पसंद नहीं आता और बच्चे सोचते हैं कि पिता उनको प्यार नहीं करते, पर पिता की शक्ति में अपने बच्चों के लिए छुपा बेअंत प्यार और चिंता होती है। पिता से ही एक बच्चा परिवार प्रति जिम्मेदारी को निभाना सीखता है। पिता की घर में ही लाड की महक होती है, जो जिंदगी की मुसीबतों को झेलने में समर्थ बनाती है। बच्चों द्वारा की गई गलतियों को पिता बुलाकर उसको फिर से प्यार भरी झप्पी में लेता है और भविष्य में अपनी भूल सुधारने के लिए समझाता है। गुरबाणी में भी इसका हवाला देते हुए सतगुरु अर्जुन देव जी महाराज फरमाते हैं, जैसा बालक भाई सुभाई लख अपराध कमावे, करी उपदेश झिड़के बहुभांति बहुड़ी पिता गल लावे। पिता की डांट में ही उसका प्यार छुपा होता है। बुजुर्ग ठीक ही कहते हैं, पिता की गालियां घी की नलिया जैसी होती है। मैं आज सामाजिक जीवन में काम जरूर कर रहा हूँ, पर मेरे सामाजिक जीवन को हमेशा प्रेरित करने वाले बाबा बोहड़ के वृक्ष की तरह छांव देने वाले मेरे पिता संजय कपूर जी ही हैं। कुल मिलाकर मेरे लिए तो मेरे पिता ही मेरे लिए रोल मॉडल और प्रेरक है। माता पिता के बहुमूल्य योगदान की याद करवाते रहने के लिए हर साल माता दिवस और पिता दिवस मनाए जाते हैं।
सबसे पहले पश्चिमी वर्जीनिया में पिता दिवस 19 जून 1910 में मनाया गया था। अमेरिका में इसकी शुरुआत 1916 में हुई। उस समय के राष्ट्रपति वुडो विल्सन ने फादर्स डे मनाने के प्रस्ताव की मंजूरी दी। सन 1924 में राष्ट्रपति केल्विन कूलिज ने इसको राष्ट्रीय आयोजन घोषित किया। साल 1966 में राष्ट्रपति लिंकन जॉनसन ने पहली बार हर साल जून के तीसरे रविवार को पिता दिवस मनाने का फैसला किया। विश्व में अलग अलग देश अलग अलग तिथियों को यह दिन मनाते हैं। Canada, America, Bharat, England, France, Pakistan, Greece और दक्षिणी अफ्रीका में हर साल जून के तीसरे रविवार को पिता दिवस के तौर पर मनाया जाता है, जबकि ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में सितंबर के पहले रविवार और थाईलैंड में पाँच दिसंबर को मनाया जाता है। इस दिन का महत्व सिर्फ अपने पिता को इस दिन कार्ड, फूल, कपड़े या तोहफे भेंट करना नहीं, बल्कि इस बात का एहसास करना है कि पिता ने हमारी जिंदगी बनाने के लिए सारी उम्र त्याग और समर्पण के साथ गुजारी है। बच्चों की हर इच्छा को पूरा करने के लिए उसने अपनी इच्छाओं को भी हर बार मारा हो सकता है। अगर हम सब अपने पिता का हमेशा सत्कार करें और उनके त्याग को हमेशा याद रखें तो इससे बड़ा तोहफा अपने पिता के लिए पिता दिवस पर नहीं हो सकता। मेरी उम्र तैनू लग जावे, जियुंदा रहे बापू गीत के साथ मैं आज पिता दिवस के मौके पर परमात्मा से अपने पिता की लंबी उम्र की अरदास भी करता हूँ। भारतीय रेलवे नए भारत की बढ़ती हुई जरूरतों को पूरा करने के लिए यात्रियों के साथ साथ माल ढुलाई के लिए पर्यावरण के अनुकूल, कुशल और लागत प्रभावी, समयबद्ध और आधुनिक वाहक होने के लिए समग्र तौर पर प्रयास कर रहा है।
भारतीय रेलवे वर्ष 2030 तक शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन प्राप्त करके दुनिया का सबसे बड़ा हरित रेलवे नेटवर्क बनाने की ओर अग्रसर हो रहा है। यह हमारे लिए एक बहुत अच्छी बात है। इससे प्रदूषण की मात्रा में काफ़ी कमी आएगी और हमारा पर्यावरण काफ़ी शुद्ध रहेगा और हमें एक स्वस्थ सांस लेने को मिलेगी, जिससे कि हम बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं, क्योंकि वाहनों से प्रदूषण बहुत होता है। भारतीय रेलवे अपने मार्गों पर बड़े पैमाने पर विद्युतीकरण की योजना बना रहा है, क्योंकि यह पर्यावरण के अनुकूल है और साथ ही साथ यात्रियों की सुविधा को बनाए रखने के लिए अपनी ट्रेनों को पर्यावरण के अनुकूल यात्रा साधन के तौर पर फिर से तैयार करने के लिए हेड ऑन जनरेशन सिस्टम और बायो टॉयलेट्स लगाने की भी योजना बना रहा है। समाप्त।